हालो एब्रिवान वल्कम बैक टू में चानल देखिया आज मैं एवाला डिजाइन देके आए हूँ ए डिजाइन बहुती खुबशुरर सिंपल सा डिजाइन है और इस डिजाइन को बनाना भी बहुती आसान है इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेट पे डाल सकते हो कार्डिकन, लेडी जाकेट, बेबी स्वेटर, फ्रोग, क्याप, सॉल किसी भी प्रोजेट पे डालिए बहुती सुन्दर बनके आएगा रंग साइट पे इसा दिखता है ए डिजाइन जुस एट रोज का डिजाइन है इन्ही एट रोज आपको आगे आगे रिपिट करना है इस डिजाइन को बनाने के लिए six multiple में फंदा लेना है प्लस फो प्लस टू करना होगा मल्टिपल आप six प्लस फो प्लस तू एटीजाइन राइट साइट सीस्थार करना है रोजण आपको राइट साइट सीस्थार करना है इस पर मैंने 6 मल्टिपल करके 12 प्लास 4 प्लास 2 कर लिया है टोटल 18 कर लिया है फास रो राइट साइट फास रो एक फंदा एसे स्लिप कीजे अब यहां सरी पिर पैटर निस्टार करना है रागा को आगे कीजे 4 फंदा उल्टा फिर धागा पीछे कीजे 2 फंदा सीध एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तोक एक डिजयन खतम हूआए आपको रिपीट करना है बार-बार 4 फंदा उल्टा एक दो तीं चार दो फंदा सीध एक दो आपको यह repeat करना है एहासे फिर वह repeat करना है धागा आगे कीजे 4 फंदा उल्टा एक दो तीन चार फिर धागा पीछे कीजे 2 फंदा सीधा एक दो एक फंदा को छोर कर एहासे यहा तक दो डिजन खतम हुआए लास्ट में आपको तीन, पांच फंदा बजेगा, धागा आगे कीजे, चार फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा पीछे कीजे, एक फंदा सीधा, फर्स रो भी बुनके कम्प्रिट कर लिया हैं, आप सेकेंड रो, रांग साइट, सेकेंड रो, एक फंदा एसे स्लिप कीजे, अब यांसरी पेट पैटर निस्टार करना है, धागा को पीछे कीजे, चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा आगे कीजे, दो फंदा उल्टा, एक, दो, एक फंदा को छोर कर यहां से, यहां तक एक डिजन खतम हुआए, आपको ए रिपिट क करना है, बार बार, चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, फिर दो फंदा उल्टा, एक, दो, आपको ए रिपिट करना है, एहां से फिर फिर रिपिट करना है, धागा पीछे कीजे, चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा आगे कीजे, दो फंदा उल्टा एक दो एक फंदा को छोल कर यहां से यहां तोक दो डिजन खतम हुआ है लास्ट में आपको पांच फंदा बजेगा धागा पीछे कीजे चार फंदा सीधा एक दो तीन चार फिर धागा आगे कीजे एक फंदा उल्टा सेकेंड रो भी बुण के कम्प्लिट कर लिया है आप थार रो थार रो सेम रो अन कीजे शाई बुणना है एक फंदा एसे स्लिप कीजे आप यहांसे जी फिर पैटर निश्टार करना है धागा को आगे कीजे चार फंदा उल्टा एक, दो, तीन, चार फिर धागा पीछे कीजे दो फंदा सीधा एक दो एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तोक एक डिजन खतम हुआए आपको ए रिपीट करनाए बार बार चार फंदा उल्टा एक दो तीन चार दो फंदा सीधा एक दो आपको ये रिपीट करना है एहा से फिर वे रिपीट करना है धागा आगे कीजे चार फांदा उल्टा एक दो तीन चार फिर धागा पीछे कीजे दो फांदा स्चीधा एक फंदा को चोल कर यहां से यहां तोक दो डिजन खतम हुआ है लास्ट में आपको पांच फंदा बचे का धागा आगे कीजे चार फंदा उल्ट एक दो तीन चार फिर धागा पीछे कीजे एक फंदा सीधा थार्ड रो भी बुनके कम्प्रिट कर लिया है आप फोरो फोरो एक फंदा एसे स्लिप कीजे आप यहां से फिर पैटरनी स्टार करना है धागा को पीछे कीजे चार फंदा सीधा एक दो तीन चार फिर धागा आगे कीजे एक फंदा उल्ट फिर दो बार यानुबर करना इस तरह जे एक दो फिर एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे कीजे पीछे की साइड से दो बार यानुबर कीजे एक दो एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तो एक डिजन खतम हुआ है आपको एक रिपिट करना है बार बार चार फंदा सीधा एक दो तीन चार फिर एक फंदा उल्टा फिर दो बार यानुबर कीजे एक बार एक फंदा उल्टा फिर दो बार यानुबर कीजे आपको एक रिपिट क फिर दो बार यान बर किया एक दो फिर एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे कीजे पीछे की साइड से दो बार यान बर कीजे एक दो एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तोक दो रिजन खतम हुआ है लास्ट में आपको पांच फंदा बचेका चार फंदा सीधा एक दो तीन चार, फिर धागा आगि कीजे एक फंदा उल्टा फोर और भी भुनक्या कम्प्रिट कर लिया हैं अब फीप्तरो फीप्तरो एक फंदा एसे स्लिप कीजे अब यह अरइसरी फिर पैटरन इस्टार करना है धागा को आगि कीजे चार फंदा उल्टा एक, दो, तीन, चार फिर धागब पीछे कीजे जो आमने दो बार यहान बड़ी किया था उस फांदा को इसे ड्रॉप करेंगे इस तरह चे फिर एक फांदा स्लीब फिर से इस फांदा को भी ड्रॉप करेंगे फिर एक फांदा स्लीब एक फांदा को छोर कर यहां से यहां तोक एक डिजन खतम हुआए आपको ए रिपीट कर नाए बार बार एहां से फिर बाई रिपीट कर नाए धागा आगे कीजे चार फांदा उल्ट एक दो तीन चार फिर धागा पीछे कीजे दो बार यानवर किया फंदा को अब इस तरह से ड्रॉप करेंगे फिर एक फंदा स्लिप फिर से इस फंदा को भी ड्रॉप करेंगे फिर एक फंदा स्लिप एक फंदा को सोर कर यहां से यहां तक दो डिजन खतम हुआए लास्ट में आपको पांच फंदा बचेगा धागा आगी कीजे चार फंदा उल्ट एक दो तीन चार फिर धागा पीछे कीजे एक फंदा सीधा फिप्त रो भी भूनके कम्प्रिट कर लिया हैं अब 6 रो एक फंदा एसी शलिप कीजे अब यहां सरी फिर पैटर नीश्टर करनाए धागा को पीछे कीजे 4 फंदा सीधा एक दो तीन चार फिर धागा आगी कीजे अब इस शलिप कीआ फंदा घब यहां पर भी स्लिप ही करेंगे दो फंदा स्लिप एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तोक एक डिजन खतम हुआए आपको ए रिपीट करना है बार बार चार फंदा स्लीधा एक दो तीन चार फिर दो फंदा स्लीप आपको ए रिपीट करना है यहां से फिर फिर रिपीट करना है धागा पीछे कीजे, चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा आगे कीजे, दो फंदा स्लिप, एक फंदा को सोर कर यहां से, यहां तो दो रिजन खतम हुआ है, लास्ट में आपको पांच फंदा बचेका, धागा पीछे कीजे, चार फंदा सीधा, एक, दो, ती चार फिर धागा आगे कीजे एक फंदा उल्टा शीक्स रोभी बुन के कम्प्रिट कर लिया हैं आप 7 रो, 7 रो 1 फंदा ऐसे स्लिप कीजे फिर धागा आगे कीजे एक फंदा उल्टा अपे 2 फंदा बुन्नी के बाद अपे हसे रिफीर पैतन इस्टार करनाई दो फंदा उल्टा एक, दो फिर धागा पीछे कीजे अब इस उल्टा फांदा और इस लिप किया फांदा को ट्विष्ट करना राइट निडल आगे से लेनाए आगे के एक फांदा को पीछे करनाए और पीछे की फांदा को आगे अब इस फंदाग फिर लेफ निम लेना है फिर एक फंदा सीधा बुणना है फिर धागा आगे कीजे एक फंदा उल्टा फिर से स्लिप किया फंदा और इस उल्टा फंदा को ट्विष्ट करना राइट निडल पीछे से लेना है पीछे की फन्दाको आगे और आगे की फन्दाको पीछे करना है फिर एक फन्दा उल्टा फिर धागा पीछे एक फन्दा सीधा एक फन्दाको छोर कर यहां से यहां तोक एक डिजन खतम हुआए आपको एरीपिर करना है बार बार दो फन्दा उल्टा एक दो फिर दो फांदा को ट्विश किया आगे की साइड से फिर एक फांदा सीधा एक फांदा उल्टा भुना फिर दो फांदा को ट्विश किया पीछे की साइड से फिर एक फांदा उल्टा एक फांदा सीधा आपको एडिपीट करना है एहां से फिर एडिपीट करना है धागा आगी कीजे दो फान्दा उल्टा एक दो फिर धागा पीछे कीजे अब इस उल्टा फान्दा और स्लिप किया फान्दा को ट्विस्ट करना राइट निडल आगे से लेना है अब इस फान्दा को फिर लेफ इस फंदा को लेफ नेम लेनाए, फिर एक फंदा उल्टा बुन नाए, फिर धागा पीछे कीजे, एक फंदा सीधा, दो फंदा को छोर कर यहां से, यहां तोक दो डिजन खतम हुआए, लास्ट में आपको चार फंदा बचेकर, धागा आगे कीजे, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन फिर धागा पीछे कीजे एक फंदा सीधा सबेन रो भी भुण के कम्प्रिट कर लियाएं आप एट रो एक फंदा एसे स्लिप कीजे आप यहां सरी पिर पैटर निस्टा करना है धागा को पीछे कीजे चार फंदा सीधा एक दो तीन उल्टा फंदा को भी सीधा भुणना है चार फिर धागा आगे कीजे दो फंदा उल्टा एस सीधा फंदा को उल्टा भुणना है एक दो एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तोक एक डिजन खतम हुआ है आपको ए रिपिट करना है बार बार चार फंदा सीधा एक दो तीन चार दो फंदा उल्टा एक दो आपको ए रिपिट करना है एहां से फिर बार रिपिट करना है धागा पीछे कीजे चार फंदा सीधा एक दो तीन चार फिर धागा आगे कीजे दो फंदा उल्टा एक दो एक एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तक दो डीजन खतम हुआ आए लाश में आपको पांच फंदा बजेखा धागा पीछे चार फंदा सीधा एक दो तीन चार फिर धागा आगे कीजे एक फंदा उल्टा एट रो भी बुनके कम्प्रिट कर लिया है देखिए ए डीजाइन जस आज एट रोज का है इन्ही एट रोज आपको आगे आगे रिपीट करना है अब यहां से फिर रो वान इस्टार करना है देन रिपीट करके जाना है रो वान से रो एट तक जब यह बार बार रिपीट करेंगे तो ए डीजाइन एसा बनके आएगा लास्ट में मेरी चानल को लाइक, कमेंट, सेर और सबसे करना मात बुलिएगा थैंक यू